विस्तृत चरण इमेज व्यूअर गैलरी पेज तैयार करें। आइए मैं आपको विस्तृत चरणों की पूरी जानकारी दूँ। गैलरी.html फ़ाइल खोलें। अलग स्क्रिप्ट फ़ाइल तैयार करें। Gallery.html में जावास्क्रिप्ट फ़ाइल को जोड़ें। जावास्क्रिप्ट फ़ंक्शन जोड़ें। HTML और स्टाइल शीट में आवश्यक कोड डालें। ब्राउज़र को सेव और रीलोड करें। आइए मेरी तैयार की गई वेबसाइट के गैलरी पेज पर नज़र डालें। पहले मैंने इस डॉक्यूमेंट को सीधे और HTML टैग्स की मदद से तैयार किया था और गैलरी को आकर्षक और खूबसूरत बनाने के लिए कुछ हद तक CSS का इस्तेमाल किया था। आप देखेंगे कि तस्वीर पर क्लिक करने का कोई असर नहीं होता। आज मैं यूज़र द्वारा इमेज गैलरी के थंबनेल पर क्लिक किए जाने पर तस्वीर को बड़ा करने की व्यवस्था करूँगा। आइए इस पर काम करें। टेक्स्ट एडिटर में मैं gallery.html और style.css फाइलें खोलता हूँ, जो कि पिछले ट्यूटोरियल की फाइलें हैं। हाईलाइट किया गया हिस्सा गैलरी में तस्वीरें दिखाने के लिए डाला गया कोड दर्शाता है। सबसे पहले मैं अलग स्क्रिप्ट फ़ाइल gallery.js बनाकर इसे सेव करूँगा। मैं अपनी HTML फ़ाइल के हेड सेक्शन में जावास्क्रिप्ट फ़ाइल को डालकर आगे बढ़ूँगा। इसे और भी आसान बनाने के लिए मैं इन तीनों शीट्स के काम एक साथ आपको दिखाऊँगा। आप चौथे विंडो में ब्राउज़र आउटपुट भी देख सकते हैं। चूँकि सामान्य और एनलार्ज गैलरी की प्रक्रिया थंबनेल तस्वीर पर क्लिक से कार्यान्वित होती है, अब अगला चरण होगा इमेज टैग पर ऑन क्लिक इवेंट डालना। जावास्क्रिप्ट फ़ाइल में मैं img फ़ंक्शन डालता हूँ। इस फ़ंक्शन में val पूरे इमेज डेटा को स्टोर करेगा। इसके बाद मैं पॉपअप कंटेनर तैयार करूँगा, जो यूज़र द्वारा चुनी गई बड़ी हुई तस्वीर को होस्ट करेगा।
HTML और स्टाइल शीट में हाईलाइट किया गया कोड देखें। अगर आप कोड को ध्यान से देखें तो आप पाएँगे कि मैंने डिफ़ॉल्ट रूप से विजिबिलिटी को हिडन रखा है। यह पॉपअप कंटेनर तभी दिखाई देगा जब यूज़र किसी तस्वीर पर क्लिक करेगा। यह जावास्क्रिप्ट कोड की मदद से संभव है। है ना मज़ेदार? अब आप जान चुके हैं कि तस्वीर कैसे दिखाई देती है। अब देखिए कि तस्वीर से बाहर आना कितना आसान है। मैं सिर्फ़ पॉपअप बैकग्राउंड पर ऑन क्लिक इवेंट डालता हूँ। यानी कि जैसे ही यूज़र बैकग्राउंड पर क्लिक करेगा, तस्वीर बंद हो जाएगी। इस स्क्रिप्ट के खत्म होने के साथ अब मेरे गैलरी पेज के लिए इमेज व्यूअर पूरी तरह काम कर रहा है। आइए फ़ाइल को रीलोड करें और यह सच में इतना आसान है। आपको अपने वेब पेज पर इमेज व्यूअर चलाने के लिए बस इतना ही करना होता है। Happy coding.